लोकसभा चुनाव के लिए हो रही वोटिंग के बीच यूपी के कुंडा से विधायक रघुराज प्रताप सिंह उर्फ raja bhaiya मीडिया की सुर्खियों में बने हुए हैं। हर कोई यह जानने की कोशिश कर रहा है कि इस लोकसभा चुनाव में raja bhaiya किसका समर्थन करेंगे। इस बीच raja bhaiya के बारे में आज हम आपको एक कहानी बताएंगे जो शायद ही आपने कहीं देखी या सुनी होगा। आज हम आपको raja bhaiya की संपत्ति के बारे में बताएंगे। क्या आप जानते हैं कि उनके पास कितनी संपत्ति है? इसके साथ ही हम आपको बताएंगे कि पिछले 10 सालों में उनकी संपत्ति में कितना इजाफा हुआ है। जनसत्ता दल लोकतांत्रिक के राष्ट्रीय अध्यक्ष और कुंडा के विधायक रघुराज प्रताप सिंह raja bhaiya की संपत्ति 10 साल में 9 गुना बढ़ी है। वर्ष 2012 के विधानसभा चुनाव में दिए गए हलफनामे के मुताबिक उनके पास कुल एक करोड़ पैंतालीस लाख सत्तर हजार सात सौ सत्तावन रुपए की संपत्ति थी, जबकि वर्ष 2022 के हलफनामे के अनुसार उनकी संपत्ति नौ करोड़ सत्रह लाख चौवन हजार चार सौ अड़तालीस रुपए हो गई है। raja bhaiya के साथ उनकी पत्नी भी असलहों की शौकीन है। दोनों के पास तीन तीन असलहे हैं। आपको बता दें कि कुंडा विधानसभा से नामांकन करने वाले रघुराज प्रताप सिंह raja bhaiya के साथ ही उनकी पत्नी भानवी कुमारी भी करोड़पति हैं। raja bhaiya ने नामांकन के समय जो हल्फनामा दिया है उसके मुताबिक उनकी संपत्ति 10 साल में 9 गुना बढ़ गई है। कुंडा से 6 बार विधायक व भद्री राजघराने के वारिस raja bhaiya को विरासत में भी बहुत बड़ी संपत्ति मिली है। raja bhaiya 9 करोड़ रुपए के मालिक हैं, जबकि उनकी पत्नी भानवी कुमारी के पास करीब 3 करोड़ रुपए हैं। बेटी राघवी कुमारी सिंह की बात करें तो उनके पास 42 लाख, बेटी विजय राजेश्वरी सिंह के पास 98 लाख, बेटा शिवराज प्रताप सिंह 64 लाख और बृजराज प्रताप सिंह 63 लाख रुपए के मालिक हैं। raja bhaiya के ऊपर अब मात्र 3 मुकदमे रह गए हैं। असलों के शौकीन raja bhaiya के साथ ही उनकी पत्नी के पास भी पिस्टल, राइफल और बंदूक है। हालांकि raja bhaiya के पास नकदी कुल साठ हजार रुपए ही है। लखनऊ स्थित एसबीआई में उनके नाम 96 लाख रुपए जमा है। एसबीआई विपुल खंड गोमती नगर में 1 करोड़ रुपए जमा है। एसबीआई कुंडा के पीपीएफ खाते में 37 लाख रुपए, ग्रामीण बैंक कुंडा में 1 लाख रुपए जमा है। raja bhaiya के पास आम के 2 बाग है, 11 एकड़ से अधिक खेत है। बताते चले कि कुंडा में राजभवन के साथ ही उनके और पत्नी के नाम पर दिल्ली में फ्लैट भी हैं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।